sabji का business kaise kare जानिए इस वीडियो में। दोस्तों, कम बजट में सब्जी का बिज़नेस करके आप अच्छी इनकम शुरू कर सकते हैं और वो भी कम से कम इन्वेस्टमेंट में। कितना प्रॉफिट होगा, कितना इन्वेस्टमेंट करना होगा, किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, कितना स्पेस चाहिए होगा और भी बहुत सारी बातें इस वीडियो में इस बिज़नेस से जुड़ी हम जानने वाले हैं। सबसे पहले बात ये कि दोस्तों, सब्ज़ी एक ऐसी चीज़ है जिसकी ज़रूरत तीन टाइम हर घर में लोगों को डेली चाहिए होता है, यानी कि इसकी खपत हर घर में होती है और वो भी अच्छी मात्रा में। तो इसीलिए ये एक ऐसा चीज़ है, एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसका अगर आप बिज़नेस करते हैं तो ये एक प्रॉफिटेबल बिज़नेस साबित होता है। तो हमें इस बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए क्या करना होगा? तो सबसे पहले मंडी में जाएं, आपके आसपास के एरिया में जो भी सब्ज़ी मंडी है वहाँ पे जाइए, वहाँ पे जाके सब्जियों का रेट क्या है वो जानिए। सभी दुकानदारों से मिलकर जानिए कि हर तरह की जो सब्ज़ी है जो मार्केट में अवेलेबल है उसका रेट क्या जा रहा है। फॉर एग्ज़ाम्पल टमाटर, लौकी, बैगन, जो भी तरह के जो सब्जियां हैं वो उस वक्त क्या रेट पे मार्केट में बिक रही है मंडी में। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे कि मान लीजिए टमाटर अगर अस्सी रुपये है, लौकी चालीस रुपये है, बैंगन चालीस रुपये है, इस तरह से तो आपको ये जानना होगा। अब अगर पॉसिबल हो तो दूसरा काम ये करिए कि आपके आसपास के एरिया में कोई अगर गांव है, आप जहां रहते हैं वो खुद गांव है, या फिर अगर आप सिटी में रहते हैं और सिटी के आसपास जो गांव वगैरह है, अगर आप हो सके तो वहां के किसानों से कांटेक्ट करिए। वहां जाकर जो भी सब्जियों की खेती होती है, जो भी सब्जियों की खेती वहाँ के किसान करते हैं, उसके बारे में जानकारी लीजिए और उनसे ये भी जानकारी लीजिए कि वही चीज़ जो मंडी में जो रेट आपने पता किया वही सब्ज़ी किसान किस रेट पे देते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे आपने टमाटर मंडी में पूछा अस्सी रुपये, तो वही आप कि-, डायरेक्ट किसान को जाके पूछिए कि वो टमाटर को किस रेट पे बेचते हैं। फॉर एग्जांपल वो चालीस से पचास रुपये में बेचेंगे, तो यहाँ पे आपको फ़ायदा होगा अगर आप डायरेक्ट किसान से माल को थोक में ख़रीदते हैं तो। पर ये अगर पॉसिबल हो पाता है आपसे तो, और अगर नहीं हो पाता है तो फिर आपको मंडी से ही ख़रीदना होगा, ऑब्वियसली दूसरा कोई ऑप्शन है ही नहीं। लेकिन एक और ऑप्शन है कि अगर आप बहुत ज़्यादा मात्रा में ख़रीदेंगे तो फिर आप जो है कमीशन एजेंट्स को भी पकड़ सकते हैं और वो आपको जो है डायरेक्ट किसान से माल मंगवा के देंगे, लेकिन वही है फिर उनका कमीशन भी आपको देना पड़ेगा। और ऐसे जैसे मैंने आपको बताया कि डायरेक्ट अगर आप किसानों से कांटेक्ट करते हैं, उनसे माल खरीदते हैं तो बहुत कम रेट में आपको मिलता है, लेकिन अगर मंडी जाएंगे वहाँ के होलसेलर से खरीदेंगे तो थोड़ा सा रेट ज़्यादा पड़ेगा।
तो ये आपको थोड़ा रिसर्च करना है, ये थोड़ा सा जानकारी हासिल करना है। इसके बाद में बारी आती है ये कि भाई आपको ये सब कुछ रिसर्च आपने कर लिया, उसके बाद दूसरा स्टेप ये है कि आप सबसे पहले एक दुकान तय कीजिए जहाँ पे आपको ये business जो है वो शुरू करना है। अब दुकान आप शॉप रेंट पे लेके स्टार्ट करना चाहते हैं या फिर आप कोई ठेला, कोई स्टॉल पे आप जो है सब्ज़ी बेचने का business शुरू करना चाहते हैं या किस तरह से करना चाहते हैं, ये आपको डिसाइड कर लेना है। उसके बाद आपको ज़रूरत पड़ेगी दो चीज़ों की। अब उसमें से एक चीज़ तो ये है गाड़ी। गाड़ी यानी कि कोई भी गाड़ी जिसमें जो है आप माल थोक में जब ख़रीद के ला रहे हैं तो वो आपको गाड़ी की ज़रूरत पड़ेगी। अब वो गाड़ी आपके पास खुद की पहले से है तो बहुत अच्छी बात है, वरना फिर आपको किराए की गाड़ी की ज़रूरत पड़ेगी जब जब आप माल थोक में ज़्यादा मात्रा में लाएंगे। और दूसरी चीज़ ये है कि आपको वज़न करने के लिए जो मशीन होती है वो उस मशीन की आपको ज़रूरत पड़ेगी, बस इतना। तीसरी चीज़ ये है कि आपको जो सब्ज़ी आप मंगाएंगे, ख़रीद के लाएंगे बेचने के लिए, उसे रखने के लिए आपको स्पेस चाहिए। अब जो शॉप आपने रेंट पे लिया है, अगर उस पर जगह है अच्छा खासा तो उसी में साइड में एक तरफ जो है आप सब्जियों को स्टोर करके रख देते हैं और, और वहीं से बेचना भी शुरू कर देते हैं, या फिर अलग से अगर गोदाम ले सकते हैं या गोदाम टाइप का कुछ जगह है आपके पास, आप, आप चाहे तो अपने घर में भी आप जो है एक रूम में अलग से लेके उसमें आप उसको गोदाम टाइप बना के और वहाँ पे सब्जियों को स्टोर करके रख सकते हैं और वहाँ से माल लेके डेली अपने शॉप पे, अपनी दुकान पे ले जाके रख के वहाँ से आप बेच सकते हैं। तो इस तरह आपको ज़रूरत पड़ेगी एक गोदाम की। अब उसका अरेंजमेंट आप चाहे जैसे भी करें, तो ये हो गया। अब ये चीज़ें तो आपने अरेंज कर ली। अब ये भी है कि आप जो भी सब्जियों को ख़रीद के लाएंगे उसको आप किस रेट पे बेचेंगे, आपको प्रॉफिट मार्जिन कितना रखना है, ये आपको तय करना है। ये भी है कि बहुत ज़्यादा प्रॉफिट मार्जिन नहीं रखना है ताकि ऐसा ना हो कि लोग जो है रेट सुन के ही भाग जाएं। लेकिन इस तरह का रेट आप रखिए ताकि आपका जो ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा है, आपने जो होलसेल में माल खरीद खरीदा है वो सब कुछ आपका, फिर अगर आप शॉप रेंट पे लेके आप चला रहे हैं तो उसका खर्चा है, ये सब कुछ खर्चा निकल के आपको अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिल जाए। तो ये आपको रेट जो है इस हिसाब से तय करना है। अब एक चीज़ और भी है कि जितना ज़्यादा हो सके पॉसिबल आप ताज़े से ताज़े सब्जियों को आप जो है लोगों को प्रोवाइड कीजिए, आपके कस्टमर्स को आप ताज़े से ताज़े सब्जियों को जो है आप बेचिए, प्रोवाइड करवाइए उनको, ताकि वो जो है अच्छी सब्जियां आपसे पाएंगे तो बार-बार आपके पास आएंगे। अगर आप ख़राब चीज़ दीजिएगा तो फिर वो एक बार आ जाएंगे, दूसरी बार फिर आएंगे नहीं। तो इसीलिए आपको कोशिश ये करना है कि जो भी सब्ज़ी आप बेच रहे हैं वो कंडीशन उसका अच्छा हो, ताज़ा हो, ताकि कस्टमर जो लेकर जाए वो आपको कंप्लेन ना कर पाए।
और फिर वो बार बार आपके पास ख़रीदने आए। इन चीज़ों का आपको थोड़ा सा देख परख करना होगा, थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। तो साथ ही आपको अपना व्यवहार आपको अच्छा रखना होगा कस्टमर के प्रति। और कुछ चीज़ें ये भी हैं जैसे कि ज़्यादा उधारी में आपको कोई भी सब्ज़ी नहीं देनी है। बहुत जगह ऐसा होता है, बहुत सारे कस्टमर्स ऐसे होते हैं जो वो एक खाता शुरू कर देते हैं, उधारी में लेकर जाते हैं। इसमें फिर आपको ज़्यादा प्रॉफिट देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि उधारी में एक बार आपने देना शुरू कर दिया तो वह पैसे जो रिकवर होने में बहुत मुश्किल हो जाता है। तो ये इस बात का भी ध्यान रखना है कि जितना हो सके उधारी में आप सामान नहीं दीजिएगा। तो दोस्तों ये बहुत ज़्यादा कुछ ऐसा business, बड़ा business नहीं है। इसे इन्वेस्टमेंट की अगर बात करें तो आप दस हज़ार, पंद्रह हज़ार में भी शुरू कर सकते हैं, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार तक में भी आप शुरू कर सकते हैं। जितना ज़्यादा बड़ा लेवल पे आप करना चाहेंगे उतना ज़्यादा आपको इन्वेस्टमेंट करना होगा। प्रॉफिट की बात करें तो अगर कम से कम बजट के साथ भी शुरू कर रहे हैं तो भी दस से पंद्रह हज़ार रुपया प्रॉफिट आपको देखने को मिलेगा। अगर आप ज़्यादा बड़े लेवल पे करेंगे तो ज़्यादा प्रॉफिट मार्जिन आपको देखने को मिलेगा। वैसे भी टाइम के साथ साथ जैसे जैसे आपका business जमता चला जाएगा आपको प्रॉफिट देखने को मिलना शुरू हो जाएगा ज़्यादा मात्रा में। तो अगर बात करें कि इस business में कितना स्कोप है तो ये कहने की कोई ज़रूरत नहीं है। हर गली हर मोहल्ले में आपको ये देखने को मिल जाएगा, मेन मार्केट में तो है ही, और अच्छा खासा लोग इनकम इस business से कर लेते हैं। बस ये है कि आपको इस business को अगर करना है तो आपको थोड़ा सा मेहनत करना होगा। आपको जो सब्जियों को ख़रीदने जाना है, लाना है, इन सब में थोड़ा सा आपको मेहनत करना है, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो ओवरऑल अगर देखें तो सब्जियों का business बहुत ही फ़ायदेमंद, प्रॉफिटेबल business है। अब इसे आप कई तरह से भी कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया वो रिटेल तरीका है। आप रिटेल में आप होलसेलर से ख़रीद के ला रहे हैं, किसान से ख़रीद के ला रहे हैं और आप रिटेल में बेच रहे हैं। इसे और भी दूसरे तरीक़ों से भी किया जा सकता है। आप होलसेलर भी बन के इस business में आ सकते हैं। अगर आप किसान हैं तो सब्जियों का जो है आप खेती करके इनकम कर सकते हैं। तो तीनों तरीका है। फ़िलहाल इस वीडियो में मैंने आपको रिटेल के बारे में बताया।